हैं जब आपका विरोध बढ़ने लगे और आपके विरोधी नए नए तैयार होने लगे तो समझ लो कि आप उन्नति के रास्ते पर हो। ऐसा ही कुछ हो रहा है। डब्ल्यू एच ओ और अमेरिकी मीडिया दोनों ने मिलकर भारत के खिलाफ एक बड़ी साजिश रची, जिसके बाद भारत ने अच्छी खासी लताड़ लगा दी है। तो वहीं दूसरी तरफ बलूचिस्तान में तो खेल हो गया, यहाँ तो बन गई नई सरकार, पाकिस्तान टूट गया और नई सरकार बन गई। जानेंगे क्या है मामला, इसके अलावे बहुत कुछ। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। आप जब ढूंढेंगे इंटरनेट पर कि अमेरिका में इतनी मौतें हुई हैं कोरोना की वजह से, तो तस्वीरें जो मिलेंगी आपको वो नॉर्मल तस्वीरें मिलेंगी। कोई ऐसी तस्वीर नहीं मिलेगी जिसमें भयानकता दिखे कि क्या हुआ था अमेरिका में। अमेरिका में जबकि बहुत बड़ी तबाही मचाई थी इस महामारी ने, तो क्या उसकी तस्वीरें क्यों नहीं आई? इसलिए नहीं आई क्योंकि पश्चिमी देश अपनी मीडिया पे बहुत कंट्रोल रखते हैं और खास तौर पर सरकार जो बैठी हुई है वो और भी ज्यादा कंट्रोल रखती है। अगर ये तस्वीरें रिलीज हो जाती तो सुपर पावर देश की दुनिया भर में नाक कट जाती और दूसरा खुद उनके ही देश में बड़ा बवाल मच जाता। इसलिए अमेरिका अपने सारे मीडिया संस्थानों पर पूरी कड़ाई रखता है। चीन की तो बात ही अलग है, चीन तो थोड़ी बहुत छूट भी नहीं देता है। ऐसे में चीन हो या अमेरिका हो, जहां पर महामारी से बहुत ज्यादा लोग मारे गए हैं, लेकिन सूचनाएं निकलकर बाहर नहीं आती हैं। लेकिन भारत में जब दूसरी लहर आई तो इंटरनेट में तस्वीरों की भरमार हो गई। कहा तो ये जाने लगा कि पश्चिमी मीडिया पैसे दे देकर ऐसे तस्वीरों को खरीदने लगी, लेने लगी, जिसमें भारत में महामारी के भयानक रूप को दिखाया जा सके। और इन तस्वीरों का इस्तेमाल अपने आर्टिकल में ये पश्चिमी दुनिया करने लगे, ये दिखलाने लगे कि भारत में बहुत बड़ी तबाही मच गई है और जितनी तबाही भारत में मची है उतनी तो हमारे में मची भी नहीं है। अभी भी आप देखेंगे वेस्टर्न मीडिया या फिर पश्चिमी देश की सरकारें प्रोपेगेंडा के तहत भारत के पीछे पड़ी हुई है। इसके पहले सबूत देखिए आप, अभी तक सब कुछ ठीक चल रहा था, लेकिन डब्ल्यू एच ओ ने अचानक से कोवैक्सीन को सस्पेंड कर दिया। ये कह दिया कि जो प्रोडक्शन के लिए रूल्स होते हैं वो इन्होंने इस्तेमाल नहीं किए हैं। China ने कौन से अपने वैक्सीनेशन में रूल्स इस्तेमाल कर लिए ये, या फिर कौन सा उसका वैक्सीन इतना अच्छा है कि दोबारा तिबारा China में फिर से लॉकडाउन लगाना पड़ रहा है। पर चीन को कुछ भी नहीं कहा है डब्ल्यू एच ओ ने। उसकी सारी वैक्सीन अप्रूव है और दुनिया भर को बिक रही है। कोवैक्सीन में रोक लगी, यहाँ से शुरू हुई कहानी। वहीं दूसरी तरफ Europe बहुत बड़ी संख्या में तेल लेता है। डॉक्टर एस जयशंकर ने समझा ही दिया कि जितना वो दोपहर में ले लेते हैं, हम तो महीनों में उतना लेते हैं। पर फिर भी आप देखेंगे एक ही राग अलापते हैं ये कि रूस से भारत तेल खरीद रहा है, रूस से भारत तेल खरीद रहा है। अब इन्होंने तीसरा निकाला है, डब्ल्यू एच ओ ने आंकड़े जारी किए हैं और डब्ल्यू एच ओ का ये कहना है कि भारत में बहुत ज्यादा मौतें हुई हैं, करीब चालीस लाख मौतें हुई हैं और ये आंकड़ा भारत के ऑफिशियल आंकड़ा से अलग है। अब डब्ल्यू एच ओ को ये आंकड़ा मिला कैसे? अगर भारत ने आधिकारिक आंकड़ा कुछ और दिया है तो डब्ल्यू एच ओ ने ये सब कुछ कैसे पता कर लिया? तो डब्ल्यू एच ओ का कहना है कि हमने अलग तरीका अपनाया, हमने जाकर लोकल लोगों का सर्वे किया, वहां पर वस्तु स्थिति को पता किया, उसके बाद हमने ये आंकड़े बनाए हैं जिसके तहत ऐसा दिख रहा है। इसे लेकर भारत बेहद गुस्से में आया और भारत की मिनिस्ट्री ने ही नहीं बल्कि भारतीय मीडिया ने भी ठीक ठाक लताड़ लगाई डब्ल्यू एच ओ को भी और न्यूयॉर्क टाइम्स के आर्टिकल को भी, जिसमें भारत को लेकर ये सारी बातें कही गई और ये कहा गया कि एक तो ये आंकड़ा गलत है, वहीं दूसरी तरफ आपने जो तरीका अपनाया कि किस तरीके से पता चलेगा कि हाँ ये महामारी से मारे गए हैं या नहीं, वो भी गलत है। खैर, आपको बता दें, अभी आप अमेरिका की तरफ से या पश्चिमी जगत की तरफ से इस तरीके के आर्टिकल आने की उम्मीद कीजिए, क्योंकि डॉक्टर एस जयशंकर ने जिस तरीके से मानवाधिकार मुद्दे पर पाठ पढ़ाया है कि सिर्फ तुम ही नहीं हम भी बोल सकते हैं। अब ऐसे में बौखलाया अमेरिका।